हाय फूडीज़, तो आज हम प्रिपेयर करने वाले हैं शाही आलू कचौरी, वो भी घर के अंदर। तो आप किस तरीके से घर पे शाही आलू कचौरी को बना सकते हैं और क्या क्या इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर डलने वाले हैं। कचौरियाँ तो आपने कई प्रकार की खाई होंगी, लेकिन यार ये कचौड़ी जो है काफ़ी डिफरेंट है, इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी काफ़ी अलग हैं। तो देखते रहिए, मैं आपको इस पूरी रेसिपी को शेयर करता हूँ। तो गाइस सबसे पहले आपको एक के जी के आसपास आलू लेने हैं और उन्हें उबालना है। और गाइस ये आलू मैंने चिप्सोना वाला आलू लिया है, जो पहाड़ी आलू जिसे आप बोलते हैं। Then guys आपको इन सभी आलूओं को छीलना है, छिलका निकाल लेना काफ़ी अच्छी तरीके से, और सभी छिले हुए आलूओं को गरम गरम आप रख लेना किसी भी बर्तन के अंदर। Then guys आपको करना क्या है, इन सभी आलूओं को फोड़ना है, काफ़ी छोटे छोटे पीसेस में फोड़ना है। आप हो सके तो पूरी तरीके से चटनी बना देना इन आलूओं की, क्योंकि यार गाइस अगर बड़े टुकड़े रहेंगे तो आपकी कचौड़ियाँ जो हैं जब आप बेलेंगे तो वो फट सकती हैं। तो इसी वजह से आपको जो प्रिपेयर करना है काफ़ी बारीक तरीके से आलू को पीस देना है। आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पे, आप जो भी आपके पास थाली वगैरह भी यूज़ कर सकते हो आप पीसने के लिए। मैंने यहाँ पे ग्लास यूज़ किया है।
Then guys आपको लेना है लाल मिर्ची पाउडर, टू टेबल स्पून के आसपास आपको यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर लेना है और इसे भी यहाँ पे मिक्स किया जाएगा। Then guys आपको लेना है हरा धनिया। हरा धनिया आप अपनी क्वांटिटी के अनुसार लेना, स्वाद अनुसार लेना, जो भी आपको पसंद हो। तो मैं यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा कर रहा हूँ क्योंकि इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। Then guys मैं आप नेक्स्ट मटेरियल यहाँ पे ऐड करना है आपको, वो है नमक। नमक आप लेना अपने स्वाद अनुसार। मैंने करीब यहाँ पे एक टेबल स्पून के आसपास यूज़ किया है, जो कि मुझे काफ़ी लग रहा है। Then guys मैंने यहाँ पे जीरे को ऐड किया है। जीरा यहाँ पे आपको ऐड करना है साबुत वाला, आपको यहाँ पे भुना हुआ जीरा नहीं चाहिए। Then guys यहाँ पे मैंने हरी मिर्च को ऐड कर रहा हूँ मैं। जो भी हरी मिर्च है आप उसको चॉप कर लेना, मतलब मैंने चाकू से काटा है, आप कैसे भी चॉप करके डाल सकते हो। Then guys आप यहाँ पे देख सकते हैं जो फिनिशिंग है, टेक्सचर है, काफ़ी बेहतरीन आपको देखने के लिए मिल रहा है सभी मसालों के साथ में। तो अब हम इसे करना शुरू करते हैं मिक्स। अब गाइज यहाँ पे आपको मिक्स करने करते समय एक बात का ध्यान रखना है, अगर कोई आलू का बड़ा टुकड़ा गलती से भी रह गया तो आप उसे बाहर कर देना, क्योंकि अगर आलू का टुकड़ा बड़ा रह गया, अगर आपने कचौड़ियाँ बेली तो वो फट जाएंगी और वो तेल में जाके काफ़ी ज़्यादा दिक्कत करती हैं, क्योंकि यार उसके अंदर तेल गंदा होता है। Then guys आप यहाँ पे देख सकते हैं भरता बन के पूरा तैयार है। यार क्या खुशबू आ रही है भीनी भीनी। हींग भी मैंने यहाँ पे यूज़ कर ली है थोड़ी सी। गाइस तो नेक्स्ट स्टेप है आपको आटा लेना है। आटा आपको लगभग आधा के जी के आसपास लेना है, उसे छलनी से छान लेना है और इसमें आप मैदा भी मिक्स कर सकते हो ताकि यार टेक्सचर है और काफ़ी अच्छा स्वाद भी आपको कचौड़ियों में आएगा। Then guys आपको यहाँ पे आटे को गूंथना है और गूंथने समय आपको देखना है कि आटा आपका ढीला लगे, यानी कि इसमें पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा हो, ताकि आपका जो आटा है जब आप इसमें जो भरता है उसको भरें तो कचौड़ियाँ आपकी फटेंगी नहीं। Then guys मैंने यहाँ पे लिया है कम से कम आधा के जी से ऊपर रिफाइंड रिफाइंड ऑयल को यूज़ करूँगा मैं, क्योंकि यार इसमें काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ कचौड़ियाँ आती हैं। अब मैंने बेलना कर दिया शुरू। ये आपको सबसे पहले लेनी होगी एक लोई जो कि आपने काटी होगी आटे से। अब उसको आपको इस तरीके से फोल्ड करना है। आप देखना कि आपकी कचौड़ी फटे नहीं, उस तरीके से फोल्ड फोल्डिंग लगाई जाती है। Then guys अब इसे बेलना शुरू करते हैं। बेलने के बाद में आप यहाँ पे देखेंगे कि आपकी कचौड़ी फटे नहीं, वो चीज़ का आप ज़रूर से ध्यान रखें। और तेल वहाँ पे गर्म हो चुका होगा, फिर आप देखेंगे इसमें डाल देंगे इसे।
जैसे ही आप इसे डालेंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पे यार एक कचौड़ी सिक भी रही है, काफ़ी अच्छी यहाँ पे आप कचौड़ियाँ बना पाएंगे। तो गाइज़ ये थी कचौड़ी की रेसिपी जो कि मैंने आपके साथ शेयर की है। तो उम्मीद है आपको कचौड़ी बनाना आ गई होंगी और आपको काफ़ी अच्छी तरीके से अब आप कचौड़ी खा पाएंगे। काफ़ी स्वादिष्ट कचौड़ी है, मैंने पर्सनली इन्हें टेस्ट किया। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।